चले पाट की रूप रेखा बता देती हूं आपको चंद्र गेहना से लोटती बेर कविता में कवी केदारनात का प्रकर्ती के प्रती गेहन प्रेम का पटा चलता है वह चंद्र गेहना नामक स्थान से लोटते हैं तो वहां का प्राकर्तिक परिवेश उन्हें आकशित कर लेता है उसी प्रकर्थी एवं संस्कृति की एकता को इस कवीता में व्यक्त किया गया है केदारनाथ अग्रवाल के बारे में थोड़ा बता देती हूँ मैं आपको ये प्रगतिवादी कवी है और लेकग है इनका जनम सन 1911 में उत्तर परदेश के बांदा चीले के कमसिंग गाउं में हुआ था इन्होंने इलाबाद में कॉलेज की सिक्षप पूरी करने के बाद आगरा विश्यो विद्याले से LLP की डिग्री ले थी और बाद में वकालत करने लगे थे इसके साथ ही इन्होंने राजनीतिक, सामाजिक और सहितिक जीवन में भी अपनी सक्रेता बनाए रखी तो आईए पढ़ते हैं कि दारनाच अगरवाल की कविता जिसमें हम कव्यांश का भावार्थ पढ़ेंगे साथ ही मैं आपको शब्दार्थ भी इसमें बता रही हूँ, आप शब्दार्थ में देख सकते हैं, अभी बावार्थ देखते हैं अवयान स्प्रथम है देख आया चंद्र गेहना देखता हूँ द्रश्य अब मैं मेड पर इस खेट की बैठा अकेला एक बीते के बराबर यह हरा ठिगना चना बांधे मुरेठा सीस पर छोटे गुलाबी फूल का सजकर खड़ा है, पास ही मिलकर उगी है, बीच में अलसी हठीली देह की पतली, कमर की है लचीली नील फूले फूल को सिर पर चड़ा कर कह रही है जो चुए है, दूहर दे का दान उसको फिसका व्यंश में कवी ने ग्रामीन द्रश्यों को अत्यंत सजीव रूप में प्रस्तुत किया है गाउं का द्रश्यों ने इसमें बताया है वो कवी जो है एक गाउं है, चंद्रगेहना जिसका नाम क्या है? चंद्रगेहना गाउं देख कर के आ रहे हैं उसके रास्ते में इन्हें खेत खलिहान मिलते हैं कवी एक खेत की इमेड़ पर अकेला बैठा है उसके सामने चने के छोटे-छोटे पोधे भी खड़े हैं जो एक बालिस्त यानि बित्ते बिल्कुल एक हाथ के बराबर होता है बित्ता हाथेली के बराबर होंगे चना रूप में हरा और ठिगना है चने के पोधे का सुंजर्य बर्नन करता हुआ कवी कहता है कि इतने छोटे से हरे रंग के पोधे के ऊपरी भाग में गुलाबी रंग का फूल है जो उसकी पगडी सा प्रतीत हो रहा है जिससे उस पोधे का सुंजर्य बड़ गया है पोधे के ऊपरी भाग में गुलाबी फूल आ जाता है चने के पेड़ के उपर चोटा सा यह खथेली के जितना होता है चने का पेड़, तो उसमें वो कह रहा है कि यह पगड़ी जैसा लग रहा है उससे उसका स्वंद्रिय और भी बढ़ गया है चने की कयारी के पाच यह एक अलसी का पौधा भी लगा हुआ है अलसी को तीसी भी कहते हैं जिसे देखका लगता है कि वह भी जवरदस्ती हटपुर्व क्यानी जवरदस्ती उग आया हो जिसकी तुलना वह एक नारी से कर रहा है जो दूगली पदली है और जिसकी कमर लचीली है किसकी तुलना कर रहा है याँपर कभी alci की तुलना नारी से कर रहा है उसके सिर्पर भी एक नीले रंग का फूल मानो पूर्ण समर्पण हे तु तयार है उसे alci पे भी एक नीला फूल है जो अपने आपको समर्पित करने को तयार है कवी को ऐसा लगता है कि मानो alci कह रही हो जो मुझे प्यार से चुएगा उस पर मैं अपना हदे नियोच्छावर कर दूँगी इस परकार अलसी के पोधे को कभी ने प्रेमातुर नाइका के रूप में प्रस्तुत किया है प्रेमातुर का मतलब है जो प्यार करने के लिए तयार हो दूसरा काव्याश है और सर्सों की ना पूछो हो गई सबसे सयाने हाथ पीले कर लिये हैं ब्याह मंडप में पधारी फाग गाता मास फागुन आ गया है आज जैसे देखता हूँ मैं स्वेंबर हो रहा है प्रकति का अनुराग अंचल हिल रहा है इस विजन में दूर व्यापारिक नगर से प्रेम की प्रिया भूमी उपजाओ अधिक है और पैरों के तले है एक पोखर उठ रही इसमें लहरियां नील तल में जो उगी है घास भूरी ले रही है वह भी लहरियां भावात बता देती हूँ कभी सर्सों की सुन्दरता का वर्नन करता है इस कव्यांस में और बताता है कि उसके रोब सुन्दरय और हर्स उल्लास के बारे में कुछ मत पूछू चारों और उसका पीला रंग चटक रहा है वह ऐसी प्यारी अकर्शक और मन भावन लग रही है जैसे कोई कन्या जवान होने पर शादी के योग्या हो गई हो उसके पीले फूलों को देखकर ऐसा लगता है मानो उसने शादी के वस्त्र पहन लिए हो सर्सों कितलना किस से कर रहा है एक कन्या से कर रहा है और सस्धजकर पिवाह मंदप में आई हूँ इस खुशी के अवसर पर मानों फागुन का महीना सुयम फ्वाग के गीत गाता हुआ चला आया हूँ फागुन के महीने में सर्सों के खेत हरे भरे हो जाते हैं यहाँ पर कवी ने सर्सों की तुलना एक प्यारी कन्या से की है यह देख कर लगता है जैसे किसी कन्या का स्वेंवर हो रहा है इस शांती पून वातावरण में प्रकरती का प्रेम रूपी आचल हिल रहा है सभी प्रसन्नचित दिखाई दे रहे हैं कभी गाउं से दूर किसी सुनसान जंगल के विशय में बताता है जहां का वातावरण बहुत ही शांत है जहां अने कोई व्यक्ति नहीं है व्यपारिक और शहरी गतिविदियों का किसी प्रकार का कोई दिखल नहीं है जहां की भूमी बंजर होते हुए भी प्रेम पैदा करती है यहां तक कि वहां के पेड़ पोधे भी प्रेम कहते हैं यहां प्रकरती का प्रतेक अंग प्रेम से सराबूर दिखाई दे रहा है जहां कभी बैठा है वहां छोटा सा तलाब है जिसमें लहरे उठती रहती हैं और वहां तलाब के साफ पानी के तल में उगी घास भी लहराती दिखाई देती है तीसरा कावांस हमारा है एक चांदी का बड़ा सा गोल खंबा आँख को है चकमकाता हैं कई किनारे हैं कई पत्थर किनारे पी रहे चुप चाप पानी प्यास जाने कब बुझेगी चुप खड़ा वगुला डुबाए टांग जल में देखते ही मीन चंचल ध्यान निद्रा त्यागता है चट चबाकर चोंक में नीचे गले के डालता है भावार्थ यह है कि प्रस्तुत कंक्तियों में कवी ने एक तलाप का वर्नन किया है उस स्थान के प्राकर्तिक सुन्दरे का वर्नन करते हुए वह बताता है कि तलाप के पाणी में सुर्य की रोशनी चांदी के गोल खंबे के समान प्रतीत होती है तथा उसकी चमक आँखों में चकाचवांद पैदा करती है इस तलाब के किनारे अनेक पत्थर हैं तथा हवा के इस पर्ष से तलाब के पानी से लहरे उठ रही हैं जिस कारण तलाब के किनारे का पानी उन पत्थरों को चू रहा है यहे देख कर ऐसा प्रतीत होता है मानो ये पत्थर प्यासे हो और वे पानी में डूब कर चुपचाप पानी पी रहे हो कभी सोचता है कि इन पत्थरों की प्यास पता नहीं कब भुजेगी क्योंकि ये इतने लंबे समय से पानी पी रहे हैं ना जाने ये कब तक पानी पीते रहेंगे इसी तलाब में एक बगुला अपना एक पैर पानी में डुबो करके खड़ा है देखने में तो वह ध्यानमगन लगता है पनंतु जैसे ही किसी चंचल मचली का आभास होता है तो वह अपनी ध्यान रूपी निद्रा को त्याग कर उसे तुरंत चोंच में दवा कर गले में उता लेता है काव्यांश चार एक काले माथ वाली चतुर चिडिया स्वेत पंखों के जपाटे मार फोरन तूट पड़ती है भरे जल के रदे पर एक उजली चटुल मचली चोंच पीली में दवा कर दूर उड़ती है गगन में और यहीं से भूमी उची है जहां से रेली की पटरी गई है टेन का डाइम नहीं है मैं यहां सचंद हूँ जाना नहीं है प्रस्तुत कावय पंक्तियों में कवी ने बगुले के समान चतुर एक चिडिया का वर्नन किया है तालाब के किनारे ही काले माथे वाली अर्थात काले सीर वाली एक चिडिया है और उसके पंक सफेद है जैसे ही वह कोई सफेद मचली देखती है तो उस पर तूट पड़ती है और उसे अपनी पीली चोंच में दबा कर अकाश में उड़ जाती है और वहीं उड़ते उड़ते ही उसे खा लेती है कवी जिस स्थान पर बैठा है वहां के सामने दिखाई देने वाली भूमी का धरातल उचा है वहां से रेल की पट्री भी कुजर रही है कवी कहता है कि अभी किसी गाड़ी के आने का समय नहीं है और वह अभी जाना भी नहीं चाहता क्योंकि वह इस समय स्वतंत्र है अर्थात उसे कोई विशेश काम नहीं करना है प्रकर्ती का अधभुत और अकर्शक रूप कवी को वापस जाने से रोक रहा है चित्र कूट की अनघड चौड़ी कम उंची उंची पहाड़ियां दूर दिशाओं तक फैली हैं बांज भूम पर इधर उधर रीमा के पेड कांटेदार कुरोप खड़े हैं सुन पढ़ता है मीठा मीठा रस्त पक्ता सुग्ये कास्वर तें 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 सुन पढ़ता है बनस्त लेकारदे जीर्था उठता गेटा सारस कास्वर इन पंगतियों में कवी चित्र कूट की प्राकर्तिक छटा का वनन करते वे बताता है कि चित्र कूट की उची और नीची उबर और खावर पहाड़ियां दूर दूर रख फैले वी है इस चेत्र की भूमी उपजाओ नहीं है यानि बंजर है जो बंजर भूमी होती है वो आपर कुछ भी अगदा नहीं है यहां किसी प्रकार की घास, हर्याली या चायादार पेड नहीं है इस भूमी पर इधर अधर काटेदार कुरूप रिवा के पेड उगे हुए है रिवा के पेड कुरूप और भद्दे इसलिए हैं क्योंकि उनमें ना तो हर्याली है ना ही ताप मिटाने युक्य चाया है और ना ही मन को शांत प्रदान करने वाला सौंजर्य है इस वातावरण में एक और पौकर के किनारे से तोते का रस टपकाता मीठा स्वर तेटे सुनाई पड़ता है तो दूसरी और जंगल के हरदे को भेदता सारस का स्वर भी सुनाई पड़ता है सारस के जोडों की टिरंटो टिरंटो की धनी सारे जंगल में दूर दूर तक गूंज रही है सारस का स्वर कभी तिवरु होता है कभी मंद पड़ता है इस परकार सारस के स्वरसी मानो जंगल का हरिजे बिथ हो गया हो यानि चलनी हो गया हो छटा कावयान से है मन होता है उड़ जाओं मैं पर फेलाए सारस के सन जहां जुगलू जोड़ी रहती है हरे खेतों में सच्ची पे में कहानी सुनू चुपे चुपे इस पंक्तियों में प्राकर्तिक वातावरण वै उसके आस पाश की शामती और दूर से आती सारस की आवाज को सुनकर कवी का मन विभोर हो उड़ता है विभोर होना यानि खुश होना उसका मन कहता है कि वह भी सारस के साथ पंक लगा कर उड़ जाए जहां लह लाते खहरे खेतों में वह युगल जोड़ी रहती है वह भी उनके साथ उसी प्राकर्तिक वातावरण में रहना चाहता है क्योंकि प्रेम के लिए प्राकर्तिक वातावरण से उप्युक्त स्थान कोई है ही नहीं कवी यहीं रहे कर चुप चाप तथा चिप कर उनकी सची प्रेम कहानियां भी सुनना चाहता है